शान्ति शान्ति शान्तिः। जलेऽस्मिन् सन्निधिं कुरु।
राम राम, मैं पंडित एस के मिश्र। सपनों में रिश्तेदारों को देखना, अपने रिलेटिव को देखना क्या फल देता है? अगर आप अपने सपनों में माता पिता को देखते हैं, भाई को देखते हैं, किसी मित्र को देखते हैं, नाना नानी को देखते हैं या अन्य रिश्तेदारों को देखते हैं तो उसका क्या फल मिलता है, मैं इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूं। वीडियो को ध्यान से पूरा देखने का और समझने का और सुनने का भी प्रयास करें। अगर आप सपने में यह देखते हैं कि कोई आपका दोस्त है, दोस्त किसी भी अवस्था में हो सकता है। अगर आपको अपना दोस्त दिखाई दे, अपना मित्र दिखाई दे, आपकी सहेली आपको दिखाई दे रही है, इसका मतलब यह होता है कि आपके मित्र को आपकी सलाह की आवश्यकता है, आपको वहां जाना चाहिए, वह आपको सुनना चाहता है, या आप यह चाहते हैं कि वह आपकी बात सुने, अतः उनसे अतिशीघ्र आपको मिलने की आवश्यकता है या उनसे बात करने की आवश्यकता है। अगर आप सपने में देखते हैं अपने दादा को, दादी को, नाना को, नानी को, इसका मतलब यह होता है कि आपके बुद्धि में, व्यापार में और आपके हर क्षेत्र में सफलता मिलने का संकेत देता है। सपने में दादा, दादी, नाना, नानी को देखना आपके बुद्धि में बढ़ोतरी और आपके प्यार में बढ़ोतरी, आपके प्रेम में प्रगाढ़ता की निशानी को देता है, अतः यह शुभ संकेत है। सपने में अपने माता पिता को देखना, अगर आप अपने सपने में अपने माता को देखते हैं, अपने पिता को देखते हैं, किसी भी अवस्था में देखते हैं, तो इसका मतलब आने वाले समय में आपको हर जगह मान सम्मान और आर्थिक लाभ मिलने वाला है। आपकी आर्थिक समस्या, मानसिक अवस्था और शारीरिक अवस्था में वृद्धि होने वाली है, अतः माता पिता का सपना प्रायः शुभ होता है। अगर आप यह देख रहे हैं सपने में कि कोई रिश्तेदार आपके घर आ रहा है या आने वाला है, या आपके घर में आपका कोई रिश्तेदार आया हुआ है, तो इसका मतलब यह है कि आने वाले समय में आपको पदोन्नति होने वाली है, आपके मान सम्मान और पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होने वाली है। जल्द ही आपको नए अवसर मिलने का संकेत दिलाता है। सपने में किसी भी रिश्तेदार को देखना किसी भी रूप में, चाहे आपके घर आ रहा हो या घर में हो या घर आने वाला हो। सपने में भाई का देखना, सपने में भाई का देखना शुभ माना जाता है। निकट भविष्य में आपके मित्रों की संख्या बढ़ने वाली है, आपके अच्छे मित्र बनने वाले हैं आने वाले समय में। सपने में अपने पति को देखना, अगर आप अपने सपने में अपने पति को देखती हैं तो यह स्वप्न प्रायः अति शुभ की श्रेणी में आता है। इसका मतलब यह होता है कि निकट भविष्य में आप लोग के बीच काफी प्रगाढ़ता होने वाली है, आप लोग के दाम्पत्य जीवन में काफी मधुरता आने वाली है। यदि आप पिछले कुछ दिनों से परेशान भी हैं अपने दाम्पत्य जीवन को लेकर के, पति पत्नी के संबंधों को लेकर के, अगर उनमें कटुता भी आ गई है और आप किसी रूप में अपने पति को देखती हैं सपनों में, तो इसका मतलब यह होता है कि आपके जीवन में सुख, समृद्धि और आनंद की वृद्धि होने वाली है। सपने में अपने टीचर को देखना, गुरु को देखना, सपने में टीचर को देखना या गुरु को देखना का संकेत यह होता है कि आने वाले समय में जो बाधाएं हैं आपकी टलने वाली हैं। अगर कोई समस्या चल रही है, कोई बाधा है जिससे पीड़ित है, परेशान है, तो उनसे निजात मिल जाएगी और आपको सभी कार्यों में सफलता मिलने वाली है। टीचर का सपने में देखना या गुरु का सपने में देखना प्रायः शुभ ही माना जाता है। मैंने यह भली भांति समझाने का प्रयास किया है। सपनों में अपने रिश्तेदारों को देखना, रिलेटिव को देखना, फिर भी अगर आपके किसी रिश्ते में कड़वाहट है, कोई द्वेष है, कोई क्राइसिस है, रिश्तों में तलाक तक की नौबत आ गई है, या प्रेम विवाह करना चाहते हैं, मनचाही शादी करना चाहते हैं, कोई बाधा आ रही हो, तो बिल्कुल निराश होने की आवश्यकता नहीं है। अपना तुरंत का खींचा फोटो, डेट ऑफ बर्थ का डिटेल, हस्तरेखा का फोटो हमारे व्हाट्सएप पे मैसेज करें। मैं आप लोग की Energy को रीड करके, कुंडली को रीड करके, हस्तरेखा को रीड करके आप लोग का उचित मार्गदर्शन करूंगा। और आवश्यकता पड़ी तो तंत्रों के माध्यम से, यंत्रों के माध्यम से, मंत्रों के माध्यम से, व अन्य भारतीय विद्याएं व अन्य साधनाओं के माध्यम से आप लोग का उचित समाधान भी करूंगा। हमारी भारतीय विद्याओं में, भारतीय साधनाओं में इतनी क्षमता है, इतनी दिव्यता है, इतनी भव्यता है कि वह विश्व की समस्त समस्याओं का समाधान पल भर में, क्षण भर में दूर कर सकती है। और आप सभी हमारे माध्यम से अपने घर बैठे अपने सभी प्रकार की आर्थिक समस्या, मानसिक समस्या और शारीरिक समस्याओं का समाधान प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद। राम राम।